हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सारे? मैं विक्रम और आप सभी अच्छे होंगे। तो आज के वीडियोस में हम बात करेंगे कि जो DAHET आपका है deploma in animal husbandry, इसमें free site और पेमेंट शीट क्या है और आप पेमेंट शीट पर एडमिशन कैसे ले सकते हैं। साथ ही में हम बात करेंगे free site और पेमेंट शीट वाले स्टूडेंट्स के लिए छात्रवृत्ति या स्कॉलरशिप किस टाइप से आती हैं और जो पेमेंट शीट वाले स्टूडेंट हैं उनकी कितनी फ़ीस जो है free site वाले स्टूडेंट से अधिक लगती है। तो इन सारे टॉपिक को आज के वीडियोस में हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो जो है फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है क्योंकि कल ही आपका DAHET का रिज़ल्ट आया है। तो इसके बाद आपको काउंसलिंग करवाना है और काउंसलिंग में आपको पेमेंट शीट के बारे में भी जानना बेहद ज़रूरी है। तो पहले हम बात कर लेते हैं इस साल जो आपका जो कुल सीटें हैं उनके बारे में। तो गाइस कुल सीटें जो है इस बार 311 सीटें हैं, जिसमें से 111 सीटें आपके जो सामान्य जनरल कैटेगरी स्टूडेंट हैं उनके लिए है और सामान्य जो ईडब्ल्यूएस वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए 11 सीटें हैं। एससी के लिए 48 सीटें हैं कुल, एसटी के लिए 60 सीटें हैं और ओबीसी के लिए इक्यासी सीटें हैं। इसमें गाइस फ्री इनको फिर free site और पेमेंट शीट में डिवाइड किया गया है। और पेमेंट शीट की हम बात करें तो इसमें गाइस फीमेल रिजर्वेशन भी अलग से दिया हुआ है, तो यहाँ पर भी अलग-अलग सीटें डिवाइड की हुई है, जैसे कि मेल जनरल, फीमेल जनरल के लिए सभी के लिए अलग-अलग सीटों का डिवाइडेशन किया है। तो फ्रेंड्स अब हम बात करते हैं कि आपका जो फीस किस प्रकार से लगती है पेमेंट शीट और free site स्टूडेंट्स के लिए। और इससे पहले एक और की गाइस, यदि आपका अब मध्य प्रदेश में यदि कोई नए नए veterinary पॉलिटेक्निक या फिशिंग पॉलिटेक्निक या डेयरी पॉलिटेक्निक प्रारंभ करने की अनुमति प्राप्त होने एवं अथवा निजी veterinary पॉलिटेक्निक या फिशरी पॉलिटेक्निक या डेयरी पॉलिटेक्निक खुलने पर दर्शाई गई सीटों में बढ़ोतरी हो सकती है। तो ये टिप गाइस पहली बार दर्शाया हुआ है जो रूल बुक है इसमें कि यदि कोई निजी veterinary पॉलिटेक्निक कॉलेज यदि ओपन होता है तो सीटों में जो है संख्या में बढ़ोतरी कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि फ़ीस आपकी किस प्रकार रहेगी या किस प्रकार आपकी ज़्यादा फीस रहती है free site वालों से, तो उनका भी हम डिस्कस करते हैं। तो गाइस free site और पेमेंट शीट वाले स्टूडेंट्स के लिए अगर हम फीस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर सेमेस्टर वाइज आपको फीस पे करना होगी। अगर हम बात करें पेमेंट शीट स्टूडेंट्स के लिए तो उन्हें जो है फर्स्ट सेम में चौपन हज़ार सात सौ रुपये पे करना है और जो इस free site वाले स्टूडेंट हैं उन्हें चौंतीस हज़ार सात सौ रुपये यहाँ पर पे करना है। जबकि सेकंड, थर्ड और फोर्थ सेम में आपकी फ़ीस सेम रहने वाली है। पेमेंट सीट वाले स्टूडेंट्स के लिए छियालीस हज़ार सात सौ रुपये अधिक रहने वाली है और free site वाले स्टूडेंट्स के लिए छब्बीस हज़ार सात सौ दस फीस रहने वाली है। इनमें फ्रेंड्स आप देखोगे कि आपको बीस हज़ार पेमेंट शीट वाले स्टूडेंट्स को लिए अधिक देना पड़ रहे हैं, क्योंकि ये पेमेंट शीट में बीस हज़ार आपके ट्यूशन फीस के रूप में दर्शाए गए हैं, यानी कि पेमेंट शीट वाले स्टूडेंट्स को बीस हज़ार हर सेम में अधिक पे करने होंगे। वो आपकी ट्यूशन फीस रहती है गाइस बीस हज़ार अधिक, यानी कि चालीस हज़ार ट्यूशन फीस पेमेंट सीट वाले स्टूडेंट्स के लिए रहती है और ट्यूशन फीस free seat वाले स्टूडेंट्स के लिए बीस हज़ार हर सेम में रहती है। इसके बाद जो इनरोलमेंट फीस और डिप्लोमा सर्टिफिकेट फीस, ये सारे जो डिटेल हैं ये आपका फर्स्ट सेम में ही इंक्लूड हो जाता है। अब फ्रेंड्स हम बात करते हैं स्कॉलरशिप के बारे में कि किन स्टूडेंट्स के लिए स्कॉलरशिप आती है free site और पेमेंट शीट पर स्टूडेंट अगर एडमिशन लेता है तो। तो पहले हम बात कर लेते हैं free site वाले स्टूडेंट्स के लिए। तो free site में गाइस आपका जनरल वाले कैंडिडेट्स को छोड़कर S C, S T, O B C तीनों कैटेगरी में जो स्टूडेंट रहते हैं उनके जो है कि स्कॉलरशिप आती है। मेल फीमेल दोनों की स्कॉलरशिप आती है, S C, S T, O B C. इस free site में गाइस जनरल कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स के लिए स्कॉलरशिप नहीं आती है। अगर हम बात करें पेमेंट शीट वाले स्टूडेंट्स के लिए तो पेमेंट शीट में जनरल और ओबीसी जो स्टूडेंट हैं उनके स्कॉलरशिप नहीं आती है, जबकि एससी एसटी वाले जो स्टूडेंट होते हैं उनके पेमेंट शीट पर भी आपको स्कॉलरशिप मिलती है। तो फ्रेंड्स ये था आज का हमारे वीडियो में कि आपको पेमेंट शीट और free site में क्या डिफरेंट है और आपको स्कॉलरशिप आपको किस अकॉर्डिंग मिलती है free site और पेमेंट शीट पर एडमिशन लेने पर, और किस टाइप से आपको को free site पर पेमेंट शीट पर एडमिशन मिलता है। तो पेमेंट शीट पर एडमिशन लेने के लिए गए सबसे पहले तो आपको जब आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया होगा तो उसमें आपके एक ऑप्शन आया होगा कि क्या आप पेमेंट शीट पर एडमिशन लेने के इच्छुक हैं। तो आपने यदि यस किया होगा तो गाइस उसी यस के अकॉर्डिंग जब आपका रिजल्ट आया तो उसमें भी दो कॉलम रहे होंगे, एक आया free site के अकॉर्डिंग और एक रहेगा आपका पेमेंट शीट के अकॉर्डिंग। तो पेमेंट शीट पर गाइस उन्हीं स्टूडेंट्स को एडमिशन मिलता है जिन्होंने एप्लीकेशन फॉर्म में पेमेंट शीट का जो है ऑप्शन चूज़ किया था। इसके बाद जब आपकी काउंसलिंग होगी तो उस काउंसलिंग में।
जब फ्रेंड्स आप काउंसलिंग होने के बाद काउंसलिंग में आप अपना एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन करवाते हो तो उसमें भी आपके पास एक ऑप्शन रहता है कि क्या आप पेमेंट शीट पर एडमिशन लेने के इच्छुक हो। तो यदि आप एडमिशन ले सकते हो, पेमेंट शीट पर एडमिशन लेने में सक्षम हो, तो आप उस विकल्प पर सही या यस कर सकते हो कि हम पेमेंट शीट पर एडमिशन लेने के इच्छुक हैं। तो ये आपके यानी कि कुल मिलाकर हम बात करें तो अस्सी हज़ार फीस आपकी ज़्यादा लगती है। पूरे अगर टू इयर्स की अगर हम बात करें तो हर सेम में आपकी बीस हज़ार ज़्यादा लगने वाली है फीस, तो ये आप ध्यान रखें। तो फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं, तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर एंजॉय करिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नई अपडेट के साथ, तब तक धन्यवाद। और आप चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि कोई भी नई वीडियोज़ हो उसे आप मिस न कर पाएँ।